नमस्कार, स्वागत है आपका आज के डेली लीगल न्यूज़ में। मैं kapish singla आप सभी के लिए लेकर आया हूं आज की कुछ बड़ी लीगल अपडेट्स। सबसे पहली बड़ी खबर हमारे पास आती है Rajasthan High Court से। Rajasthan High Court में जहां एक पीआईएल डली जिसमें कि ये मेंशन किया गया कि जो सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया था 7 मई को कि जो पर्सन्स कन्विक्टेड हैं उनको parol पर छोड़ दिया जाए, तो वहां उन्होंने पंजाब में बिठाई गई कमेटी का भी जिक्र किया गया उस पीआईएल में कि उस कमेटी की भी रेफरेंस ली जाए और राजस्थान में भी जो कन्विक्टेड पर्सन्स हैं उनको parol पर छोड़ा जाए। लेकिन जब Rajasthan High Court ने अपनी वर्डिंग दी तो उन्होंने इस बात से मेंशन किया कि हमने उसको कमेटी को अच्छे तरीके से ऑब्जर्व किया है और हमने सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को भी अच्छे से रीड किया है, हम भी उस चीज़ से वाकिफ़ हैं अच्छे तरीके से। तो वहाँ उन्होंने कहा कि वहाँ ये क्लियरली मेंशन्ड है कि जो 302 की, अ, कन्विक्टेड पर्सन्स हैं उनको पंजाब ने कंसिडर उसमें कमेटी में नहीं किया कि उनको छोड़ना है या नहीं। और सुप्रीम कोर्ट भी, सुप्रीम कोर्ट की भी उन्होंने बात की कि वहाँ सुप्रीम कोर्ट ने भी ये मेंशन किया है कि parol पर उन्हीं को छोड़ा जाए कि जो पहले छोड़े गए हैं, ना कि ऐसे कि जो फ्रेश ट्रायल ले रहे हैं। तो वहाँ हाई कोर्ट ने, Rajasthan High Court ने वहाँ उस पीआईएल को इस ये वर्डिंग देते हुए रिजेक्ट कर दिया कि हम इस चीज़ को कंसिडर नहीं करते कि सभी को पीआईएल पे छोड़ दिया जाए इस पेंडेमिक में। अगली बड़ी खबर जो हमारे पास आती है वो है bar council of india से, जहां bar council of india में ये एप्लीकेशन लगाई गई कि जो फाइनल ईयर स्टूडेंट्स के एग्जाम्स हैं या जो बाकी स्टूडेंट्स हैं जिनके इंटरमीडिएटरी एग्जाम्स होते हैं उनके एग्जाम्स हों या ना हो। वहीं बार काउंसिल की अगर आपने मेरी पिछली न्यूज़ सुनी हो तो मैंने आपको बताया था कि बार काउंसिल ने वहां पर कमेटी बनाई है। आज उस कमेटी ने ये डिसाइड किया है बार काउंसिल की कि जो एग्जाम्स हैं वो होंगे, लेकिन वो यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करता है कि यूनिवर्सिटी कैसे लेना चाहती है। तो बार काउंसिल ने क्लियर कर दिया है इस बात को लेकर कि आप एग्जाम्स चाहें तो आप क्लियरली उसे ले सकते हैं, एग्जाम्स होंगे, हमारी तरफ से कोई भी उस चीज़ के लिए रिजेक्शन नहीं है। उसके बाद जो हमारे पास बड़ी खबर आज की निकल कर आती है वो ये कि delhi high court में एक case हुआ बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, जिसमें कि क्या हुआ, एक लॉ फर्म ने एक आर्टिकल पब्लिश किया है case के रिगार्डिंग, जो कि एक ट्रायल पेंडिंग था। एक पेंडिंग ट्रायल के लिए एक लॉ फर्म ने आर्टिकल निकाला जिसमें कि उन्होंने जो वो case था उसके रिगार्डिंग जो फैक्ट्स थे उन्होंने वो मैनिपुलेट कर दिए। उन्होंने मैनिपुलेट प्लस का माइनस कर दिया, माइनस का प्लस कर दिया। उस मैनिपुलेशंस के बाद पब्लिक में उसकी एक अलग इमेज बन गई। तो उस अलग इमेज के चलते हुए delhi high court ने कहा कि जो भी आपके पेंडिंग केसेस होते हैं उसके लिए आप किसी भी तरीके का कोई भी आर्टिकल पब्लिश नहीं करेंगे, कोई भी आप सोशल मीडिया पर इस चीज़ के लिए कोई भी डिटेल शेयर नहीं करेंगे, क्योंकि उस चीज़ से क्या होता है कि एक पब्लिक इमेज पे इफेक्ट पड़ता है और जो ट्रायल है उस पर वो इम्पैक्ट करती हैं वो सारी बातें। उसके बाद जो हमारे पास लास्ट बड़ी खबर निकल कर आती है जिसमें कि aajtak का case हुआ।
aaj tak के case में क्या हुआ, एक ट्विटर हैंडल है जिसका नाम है ट्रैक्टर टू ट्विटर। क्या नाम है? ट्रैक्टर टू ट्विटर। इस ट्रैक, इस ट्विटर के हैंडल पे क्या हुआ, उन्होंने पांच सात ऐसे पोस्टर पब्लिश कर दिए जिसमें कि aaj tak और aaj tak के रिलेटेड एंकर्स और उसके स्टाफ, उनसे रिलेटेड डेफामेटरी कंटेंट था, जो कि ये किसान आंदोलन से रिलेटेड ये, अ, रिपोर्ट्स जो हैं वो शेयर करते थे अपने सोशल मीडिया हैंडल पर, जो कि ये इंस्टाग्राम और फेसबुक यहाँ पर भी इनका ये शेयर होता था सारा डाटा। तो वहीं ये aaj tak ने इसके ऊपर case किया। तो वहीं इस case में क्या हुआ कि वहाँ ये डायरेक्शंस दी गई उसको, ट्विटर हैंडल को, कि आप जो है किसी भी एक न्यूज़ रिपोर्टर के अगेंस्ट, किसी भी channel के अगेंस्ट कोई भी डेफामेटरी स्टेटमेंट पास नहीं कर सकते, क्योंकि वो उनकी एक रेपुटेशन को तो डिस्ट्रॉय करता ही है, और तो और जो उनके एंकर्स हैं उनकी पर्सनल रेपुटेशन को भी डिस्ट्रॉय करता है। उनकी एक सोशल इमेज तो जाती है और पर्सनल इमेज भी उनकी वहाँ खराब होती है। तो वहाँ उन्होंने रोक लगाई है इस बात के ऊपर कि आप आगे से कोई भी ऐसी सोशल मीडिया पोस्ट जो है aaj tak के खिलाफ ऐसी डेफामेटरी स्टेटमेंट पास नहीं करेंगे, और जो पिछली उन्होंने पोस्टिंग की है, जो उन्होंने पोस्ट डाली है aaj tak के अगेंस्ट, वो भी वो डिलीट करेंगे। और उन्होंने ट्विटर को भी गाइडलाइन दी है कि जो उन्होंने लिंक शेयर किए हैं उन्हें सभी को ब्लॉक किया जाए। फ्रेंड्स, आज के लिए डेली लीगल न्यूज़ में इतना ही। मिलेंगे अगली न्यूज़ में, तब तक के लिए नमस्कार।